SUNNICE NEWS की टीम अभी इस वक्त मौजूद है दिल्ली के Ghazipur Border पर। आप यहाँ तस्वीरों में देख पा रहे होंगे, यहाँ पर तमाम गाड़ियाँ खड़ी हैं, टेंट लगे हुए हैं। यहीं पर किसान रुके हुए थे बीते एक साल से। अभी आज किसान अपने अपने घरों को जा रहे हैं वापस। यहाँ पर कुछ किसान बैठे हैं, यहाँ पर किसानों की पंचायत हो रही है, यहाँ पर हुक्का चल रहा है, सभी बैठ के आपस में बातचीत कर रहे हैं। तो इनसे हम बातचीत करते हैं कि अभी ये घर जा रहे हैं, कितने खुश हैं। अभी सरकार ने अपना कानून वापसी ले ली है, तो क्या नाराज़गी जो इनकी है केंद्र सरकार से वो ख़त्म हो गई है या अभी भी बरकरार है, इनके और क्या-क्या मुद्दे हैं और आने वाले टाइम में पंजाब में भी, उत्तर प्रदेश में, इसके साथ साथ पांच राज्यों में चुनाव है, जो इनका संघर्ष रहा है, क्या ये संघर्ष भूलकर बीजेपी को पसंद करेंगे, नहीं पसंद करेंगे, बहुत सारे सवाल हैं। हम सभी सवालों की जवाब जो है वो ढूंढने की कोशिश करते हैं। हम कहाँ से शुरुआत करें? अच्छा, तो पहले आपसे मैं जानना चाहूँगा, क्योंकि यहाँ पर आंदोलन की अगर बात की जाए तो महिलाओं की, युवाओं की, बुजुर्गों की, यहाँ तक कि छोटे-छोटे बच्चों की भी बहुत बड़ी भागीदारी देखने को मिली है। आज अब आंदोलन की वापसी हो रही है, स्थगित कर दिया गया है आंदोलन, कैसे देखते हैं इस पूरे बीते एक साल के संघर्ष को?
पूरे संघर्ष में सभी का बहुत अच्छे से योगदान रहा है, बच्चों से लेके बड़ों तक का। और अब बिल्कुल पॉजिटिव सारे लोग हैं, सबको एक उत्साह है कि मतलब जो भी मांगे थी किसानों की सारी पूरी की गई हैं सरकार की तरफ से। और आगे भी अगर कोई भी संघर्ष इकट्ठा करना हो तो सारे किसान भाई जितने भी हैं, जो 300 साल पुराने जो जुड़ा दूर हो गए थे, वो सारे इकट्ठित हो जाएंगे एक बार भी।
अच्छा, बीते एक साल के आंदोलन के बाद में अब युवा बीजेपी को लेकर, केंद्र सरकार को लेकर क्या सोचता है?
यही सोचता है कि जी अब बीजेपी बिल्कुल नहीं आनी चाहिए, अब दूसरे का चांस आना चाहिए, अब दूसरी सरकार चाहिए हमें जो बदलाव लाएगी।
चलिए जी और भी लोगों से हम बातचीत करते हैं। सर, कहाँ के रहने वाले हैं?
हापुड़ जिले के रहने वाले।
उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। तो उत्तर प्रदेश के जो किसान हैं उनकी नाराज़गी खत्म हो गई है या फिर अभी भी बरकरार है? क्योंकि आ, कानून की तो वापसी हो ही गई, इसके साथ ही साथ और आपकी जो मांगे थी कमेटी भी बनाई जा रही है, सरकार ने बोला है कि हाँ आने वाले टाइम में आपकी जितनी भी मांगे हैं उन सब पर काम किया जाएगा।
जी, ऐसा जब तक एमएसपी के लोकसभा में पास करके नहीं देंगे, जब से इस सरकार से नाराजगी है। उत्तर प्रदेश के यूसु जो अलग है, गन्ना पेमेंट नहीं हो रहा। जो ये लोगों ने मैनिफेस्टो में कहा था बीजेपी ने कि चौदह दिन में पेमेंट होगा, साढ़े चार सौ गन्ने का मूल्य मिलेगा, ना तो साढ़े चार सौ इन्होंने गन्ने का मूल्य दिया, ना चौदह दिन में पेमेंट कराया। इसलिए किसान वर्ग पूरा उत्तर प्रदेश बीजेपी को बुरी तरह हराएगा। बीजेपी का नाम निशान उत्तर प्रदेश से ख़त्म करके जाएगा ये आंदोलन। यहाँ से आवाज़ है।
समर्थन किसको देंगे फिर किसान?
समर्थन उसे देंगे जो बीजेपी को हरा रहा होगा।
विपक्ष तो सब बीजेपी को हराने में लगी हुई है, विपक्ष एकजुट भी दिखाई दे रही है।
अब तो लोक दल है, अब तो लोक दल है। जो इन बीजेपी की सरकार ने 2013 में एक खाई पैदा करी थी, उस खाई को भरेगा किसान। अब तो केवल जो किसान के संघर्ष आदरणीय सुरागासी चौधरी चरण सिंह रहे, बाबा महेंद्र सिंह टिकैत रहे, उन्होंने कहा था कि एक निगाह दिल्ली में रखना, एक निगाह खेत में रखना, उसे किसान भूल गया था। अब दोबारा याद पैदा करी है चौधरी Rakesh Tikait जी ने, वो याद किसानों के आ गई है। एक निगाह दिल्ली पर रहेगी, एक खेत में रहेगी।
सर क्या नाम है आपका?
राजेंद्र सिंह, गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश।
आप कहाँ के रहने वाले हैं? अच्छा, उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। किसानों के एक साल के संघर्ष को आप कैसे देखते हैं? आपने यहाँ पर काफ़ी लंबा वक्त बिताया है।
संघर्ष का मुसीबत में तो रहे हैं एक साल पूरी, तो अब आके थोड़ी सी मेहनत सी वसूल हुई है, नहीं तो कुछ भी ना। अगर ना होता मान ले तो और भी टाइम लग सके, तो संघर्ष तो फिर भी करना पड़ेगा। अभी ख़त्म नहीं हुआ संघर्ष, संघर्ष शुरू है अभी।
सरकार ने घुटने टेके, क्या वजह मानते हैं आप?
मैं घुटने कौन टेक रहा, सब बात ही बना मैं, कोई ना टेकता टाकता घुटने, हम्म, अभी पक्का नहीं होता बस ये।
नहीं, कानून की वापसी तो हो गई, रिपील हो गया, तो
नहीं तो वो तो उनके अपने हैं ना, हमारे थोड़ी हो, तो वे लाए हुए वापसी ले लिए उन्होंने, हमने थोड़ी मांगी उनसे।
यानी आपकी जो मांगे थी एमएसपी को लेकर, पराली को लेकर, बिजली को लेकर, हाँ, वो सब
ट्रैक्टर ट्रैक्टर वाली रह गई। अब मुआवजा भी एनजीटी भी घिर सके, अब जब ना मानने के तो जब ट्रैक्टर पकड़े जाएंगे तो दस दस साल पुराने, तो कहीं ना कहीं फिर पंगा होगा। ऐसा नहीं है कि किसान जो अब राज्य खुशी नहीं बैठेगा, कहीं ना कहीं महीने में, दो महीने में, साल में फिर दोबारा जो है आएगा जरूर।
इस आंदोलन के बाद में बीजेपी को लेकर किसानों के मन में क्या धारणा बन गई है अब?
मैं बीजेपी के खिलाफ ही रहेंगे सब, ये नहीं है कि उन्होंने मान, मान, मांग मान ली और हम तैयार हो गए, ऐसा नहीं है।
अ, सर आपका क्या नाम है?
गौरव सिंह, हापुड़ से।
कहाँ के रहने वाले हैं? हापुड़ के रहने वाले। अच्छा, आपने देखा होगा कि kisan andolan के दौरान जब इसकी शुरुआत हुई थी तो जितने भी केंद्र सरकार के मंत्री हैं और बीजेपी के जितने भी नेता, हालांकि विपक्ष तो क्या नाम है कहीं ना कहीं आपके साथ ही खड़ा दिखाई दे रहा था, आप हालांकि, अ, अपने आंदोलन को राजनीति से दूर करते हुए दिख रहे थे, तो, अ, सभी में से क-, कभी किसी ने आपको माओवादी बताया, किसी ने परजीवी बताया, किसी ने आंदोलनजीवी बताया, मतलब तरह-तरह की चीज़ें निकल कर सामने आई। कैसे देखते हैं आज जब किसान आपको जितने भी हैं सरकार ने किसान मान लिया है और तीन कृषि कानूनों की वापसी कर दी है, अब क्या देखते हैं?
सरकार अपने घमंड में थी, जो उसका घमंड टूट चुका है। और सरकार ने के जितने भी सांसद थे और जितने भी नेता थे बड़े, उन्होंने किसानों को आतंकवादी गालियों से भी बहुत बहुत ने अब्यूज वर्ड्स यूज़ किए, तो ये गलत था। और अब उन्हें पता पड़ गया कि पहले इन्हें नकली किसान बताते थे हमें, अब असली हो गए।
तो या तो ये जो बिल वापसी लिए गए हैं, ये ये कहीं ना कहीं इन्होंने घुटने घेर दिए सरकार ने। सरकार जा रही है बीजेपी की 2022 में भी जा रही है यूपी से और 24 में केंद्र से भी जा रही है।
अच्छा, अगर मान लीजिए चुनाव अभी ना होता, क्योंकि चुनाव सिर पर है एक तरह से, तो क्या ये सरकार कानून वापसी लेती कि नहीं लेती? अभी क्या लगता है?
बिल्कुल भी नहीं लेती जी, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। ये तो इलेक्शन की वजह से इन्होंने घुटने टेके हैं, नहीं तो ये तो पक्के हैं। हाँ, ये छटे हुए हैं बिल्कुल बीजेपी वाले बंदे।